एवरीवन, स्वागत है आपका UP SCHOLARSHIP के एक नई वीडियो में। जी हाँ गाइज, आज वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि किन छात्रों का फॉर्म रिजेक्ट होगा और किसका नहीं होगा, कौन सी गलती अगर आप किए हो तो उसका करेक्शन हो जाएगा और कौन सी गलती करने पर आपका स्टेटस रिजेक्ट हो जाएगा, मतलब फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और पैसा नहीं आएगा। करेक्शन की डेट क्या रहने वाली है, कब से कब तक आप लोग करेक्शन कर सकते हो, पैसा कब तक आएगा किसका, सब कुछ इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो बिना देरी किए हुए अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहले आप लोग ये नोटिस देखिए, अट्ठारह दिसंबर को नोटिस आई थी और इसमें O B C, general minority, S C, S T सबकी जो डेट थी वो बढ़ा दी गई थी और एस सी एस टी की आपको पता है इकतीस मार्च लास्ट डेट है। तो इसमें बोला गया था कि दस जनवरी लास्ट डेट है कक्षा ग्यारह बारह और उसके ऊपर वाले मतलब यूजी पीजी के जो कोर्स है उनकी लास्ट डेट है। लेकिन इसके बाद दस जनवरी से बढ़ाकर अट्ठारह जनवरी कर दी गई थी, ये भी आपको पता होगा। तो मैक्सिमम छात्र जो फॉर्म भरे हैं वो दस जनवरी तक भर दिए हैं, बहुत ही गिने चुने होंगे जो दस जनवरी के बाद अट्ठारह जनवरी तक भरे हैं। तो देखिए, अब अट्ठारह जनवरी तक भरे हो या दस जनवरी तक भरे हो, आपका स्टेटस कब से होगा पहले इसके बारे में आपको बता देता हूँ। फिर अभी बात करेंगे कि किसका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है, किसका नहीं हो सकता है और कौन सी चीज़ें चेंज होंगी, कौन सी नहीं, इनकम सर्टिफिकेट जो एक्सपायर है उसको लेकर प्रॉब्लम है उसके बारे में भी बात करूंगा। तो देखिए, यहाँ पर नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको एक पॉइंट मिलेगा, दसवां पॉइंट यहाँ पर देख सकते हो, जनपद समिति द्वारा शुद्ध डाटा लॉक करना। और यहाँ पर देख सकते हो जनपद छात्रवृत्ति स्वीकृति समिति द्वारा शुद्ध डाटा लॉक करना, मतलब शुद्ध डाटा वाले छात्रों के डाटा पर निर्णय करना तथा जनपद स्तरीय विभागीय डिजिटल सिग्नेचर करके लॉक करना दो से दो फरवरी से चार मार्च। अब उसी के नीचे इलेवेंथ वाला पॉइंट देखोगे तो यहाँ पर लिखा गया त्रुटिपूर्ण आवेदन को छात्रों के स्तर से सही करना। अब इसी में स्टेटस और करेक्शन की डेट बोली गई है। क्या डेट बोली गई है यहाँ पर? यहाँ पर डेट नोटिस में साफ साफ लिखा गया है कि दो फरवरी से नौ फरवरी तक आपका करेक्शन होगा और स्टेटस होगा। तो अब मैं बता दूं, आपको हमेशा पता होगा कि पहले स्टेटस होता है फिर करेक्शन होता है, क्योंकि जब स्टेटस देखोगे तभी आपको पता चलेगा करेक्शन क्या करना है। तो आप लोग जो प्रॉपर स्टेटस होगा, यहाँ पर भले ही दो फरवरी है, इसको कम से कम मान के चलो सात फरवरी के बाद से आपका स्टेटस होगा। उसके बाद जो आपका करेक्शन की डेट रहने वाली है वो पंद्रह फरवरी तक, इनके बीच में सात से ये दो से नौ फरवरी भले ही दिया गया नोटिस में, लेकिन जो तीन चार सालों से मैं देखते आ रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग मानो तो ये डेट थोड़ा सा बढ़ती है, हर बार पाँच छः दिन आगे ही जाता है। तो सात फरवरी से पंद्रह फरवरी के बीच में आपका स्टेटस होगा और करेक्शन होगा अकॉर्डिंग टू नोटिस। समझ गए, ये चीज़ें हो गई। अब पैसा कब आएगा, तो देखिए इस बार पैसा किसी का आगे पीछे नहीं आएगा। और यहाँ पर नोटिस में भले ही गवर्नमेंट ने बोला पंद्रह मार्च से पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा, तो पंद्रह मार्च से आपका कुछ लोगों का पैसा आना स्टार्ट होगा। जो मैक्सिमम पैसा आता है वो बीस से लेके तीस के बीच में आता है, बीस से तीस मान लो मैक्सिमम, या अट्ठाईस मार्च, मतलब बीस से अट्ठाईस मार्च के बीच में मैक्सिमम लोगों का पैसा आ ही जाता है। उसके साथ ही एस सी एस टी के जो छात्र हैं उनका अगर मार्च में पैसा नहीं भी आता है तो उनके लिए अलग से डेट है, उनको जून में पैसा दिया जाएगा। लेकिन ओ बी सी जनरल वाले जो हैं इन लोगों का पैसा बीस से लेकर तीस मार्च के बीच में आ जाएगा। सारी चीज़ें क्लियर। चलिए अब बात करते हैं कि इनकम सर्टिफिकेट के बारे में और किनका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है किनका नहीं। उससे सबसे पहले करना क्या, क्रोम ब्राउजर पर W W dot C M help dot in search करना। क्या सर्च करना, W W dot C M help dot in search करना है। जैसे ही सर्च करोगे ये वेबसाइट आएगी। आप लोग UP SCHOLARSHIP के अलावा अदर इन्फॉर्मेशन भी यहाँ से ले सकते हो, लेकिन UP SCHOLARSHIP के लिए UP SCHOLARSHIP वाले सेक्शन पर क्लिक करना है, स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आना है। फॉर्म कैसे भरना है यहाँ पर डिटेल में बताया गया है। बाकी आपको स्टेटस जो चेक करना, प्री मैट्रिक पोस्ट मैट्रिक सबके लिए लिंक यहाँ पर दी गई है, देख सकते हो। फ्रेश रिन्यूअल जिस पर क्लिक करोगे उनका यहाँ पर पोर्टल ओपन होगा। कुछ इस प्रकार से दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए पोर्टल ओपन होगा, जहां पर आप अपना डाटा पूरा फिलअप करोगे और सबमिट पर क्लिक करोगे। उसके बाद नया इंटरफेस आता है और आप लोग कॉर्नर में जाके अपना चेक स्टेटस पर क्लिक करके स्टेटस चेक कर सकते हो। अभी भी चेक करोगे तो हाफ स्टेटस चेक कर सकते हो। बाकी जो मैंने स्टार्टिंग में वीडियो में डेट बताई उस समय चेक करोगे तो आपके पूरा स्टेटस होगा, करेक्शन भी यहीं से सब कुछ होगा। तो W W dot C M help dot in से जाके आप लोग, अगर अभी आप स्टेटस चेक करने जाओगे तो अभी तक तो यही दे रहा है वेरीफाइड बाय इंस्टीट्यूट, सत्यापन नहीं किया गया है, फॉरवर्डेड बाय इंस्टीट्यूट। अभी आपका ये आधा अधूरा स्टेटस है, पूरा स्टेटस आपको पता होगा जो डी डब्ल्यू लेवल से बैंक वेरिफिकेशन सब कुछ आता है, प्रॉपर स्टेटस वो फरवरी में शो होगा। अब कौन कौन सी चीज़ें देखो गलती नहीं करनी है। पहली बात, अगर इनकम आपका एक्सपायर हो गया है, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि सर मेरा चार साल का कोर्स था, बी फार्मा फर्स्ट ईयर में इनकम लगाया, इस बार फाइनल ईयर है तो मेरा इनकम एक्सपायर हो गया, क्या scholarship नहीं आएगी? तो देखिए अभी तक मैंने भी खुद का फॉर्म भरा था, मेरे दोस्तों ने सबने भरा था, सबका फोर्थ ईयर में इनकम सर्टिफिकेट एक्सपायर हो ही गया था, लेकिन पैसा सबका आया था। ये बातें क्लियर रखना। इनकम सर्टिफिकेट जो फर्स्ट ईयर में लगा दी हो तो जाहिर सी बात है कि करेक्शन के समय इनकम सर्टिफिकेट चेंज करने का ऑप्शन नहीं देता है अभी तक। जब नहीं ऑप्शन देता है चेंज करने का तो आप कैसे चेंज करोगे इनकम सर्टिफिकेट, तो वही लगा रहेगा, तो उससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपका इनकम सर्टिफिकेट एक्सपायर हो गया, तीन साल का था और आप फाइनल ईयर में हो, फोर्थ ईयर में, तो उससे कोई दिक्कत नहीं, आपका पैसा आ जाएगा, आपका स्टेटस बस वेरीफाइड रहना चाहिए, समझ गए। और बाकी करेक्शन के टाइम पर इनकम सर्टिफिकेट चेंज नहीं होता, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। कुछ माइन्यूट सी चीज़ें ही चेंज होती हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें चेंज नहीं होती है। दूसरा, बैंक पासबुक सही होना चाहिए और बैंक में जो लिमिट है वो ज़्यादा मतलब कम नहीं होनी चाहिए, पचास हज़ार से कम नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ट्रांजेक्शन फेल हो सकता है। इनकम सर्टिफिकेट का मैंने बता ही दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
बाकी इनरोलमेंट नंबर वाला इश्यू कोई ना आए बस, उसके अलावा आपका सब कुछ सही रहेगा तो ओके हो जाएगा। और बैंक वाली चीज़ें मैंने आपको बता ही दिया है, हर साल बोलता हूँ, हर बार बोलता हूँ, आज भी बोल दे रहा हूँ कि एन पी सी आई mapping एक बार जाके बैंक में क्लियर कर लेना कि सर जो मेरा अकाउंट है वो आधार से लिंक है या नहीं लिंक है। लिंक है तो अच्छी बात है आधार से। दूसरा एन पी सी आई mapping है या नहीं है, ये दोनों चीज़ें एक्टिवेट किए रहना। और अकाउंट की अगर लिमिट लगी हो कि पच्चीस हज़ार पचास हज़ार की, तो उसको हटवा देना। ये तीन चीज़ें कर लेना, आपका बैंक से कोई भी इशू नहीं होगा। नहीं तो बाद में ज़रूर U I D enable, D B T ऐसी वैसी प्रॉब्लम आएगी और आप परेशान हो जाओगे, तो इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। तो चलिए आगे कोई और अपडेट आती है आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तब तक के लिए bye bye, take care, make sure to subscribe our channel, तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.